आने वाले गर्मी के सीजन में मिर्च की फसल से अच्छी कमाई की जा सकती है, पर नुकसान भी हो सकता है अगर हम सही तकनीक से मिर्च की खेती नहीं करते हैं तो। मिर्च की खेती करने की सही तकनीक क्या है, यही हम इस वीडियो में जानेंगे, जिससे मिर्च की फसल में हमारी आने वाली लागत कम हो सके, मिर्च की फसल कीट व रोग मुक्त रहे, परिणाम स्वरूप हमें मिर्च की फसल से उत्पादन मिले। मिर्च की खेती करने की सही तकनीक या तरीका जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मैं आपको इस वीडियो में पहले ही बता देता हूं कि हम इस वीडियो में किन किन पॉइंट पर चर्चा करेंगे। तो हमारा पहला पॉइंट रहेगा सही समय, जो कि सबसे जरूरी है। फिर हम बात करेंगे कि मिर्च की फसल के लिए कौन से बीज का चुनाव करें, फिर मिर्च की नर्सरी कैसे तैयार करें, फिर मिर्च की नर्सरी तैयार होने के बाद मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में किस तरह से करें। फिर हम जानेंगे कि मिर्च की फसल में लगने वाले कीट व रोग और उनके क्या उपाय हो सकते हैं। साथ ही साथ मैं यह भी बताऊंगा कि जो मिर्च की फसल में हमारे फूल झड़ते हैं, बहुत सारे किसान भाइयों के साथ में ऐसा पहले भी हुआ होगा, तो इसके पीछे के कारण क्या है और उनके उपाय क्या है। इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आपको मिर्च की फसल से जुड़ी हुई सारी ही जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। जिन भी किसान भाइयों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वे सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें। और अब हम बात करते हैं गर्मी के सीजन में मिर्च की खेती करने का सही समय क्या है। तो आप मिर्च की नर्सरी फरवरी के महीने में लगा सकते हैं। हमें मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट 15 मार्च के पहले पहले करना होगा। जिन किसान भाइयों ने मिर्च की नर्सरी लगा दी थी तो वे फरवरी के इस महीने में मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। यानी कि हम फरवरी के महीने में नर्सरी लगा सकते हैं और ट्रांसप्लांट भी कर सकते हैं। और 15 मार्च के पहले पहले हमें मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट करना होगा। जैसा कि मैंने टमाटर वाले वीडियो में भी बताया था कि अगर हमें लंबे समय तक उत्पादन लेना है और हमारी फसल गर्मी से प्रभावित ना हो तो उसके लिए आप 15 मार्च के पहले पहले मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में जरूर कर दें। अगर फरवरी के महीने में कर देंगे तो यह सबसे अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं कि कौन से बीज का चुनाव करें। तो देखिए, मिर्च की मुख्यतः दो प्रकार रहते हैं। एक होता है हमारा डार्क ग्रीन वेराइटी और दूसरी होती है लाइट ग्रीन वेराइटी। आपको कौन से बीज का चुनाव करना है या पता करने के लिए आप सबसे पहले अपने एरिया की जो भी मंडी है वहां पर जाइए, वहां पर बात करें और उनसे पता करें कि किस वेराइटी का अच्छा मार्केट मिलता है। अगर डार्क ग्रीन वेराइटी का अच्छा मार्केट मिलता है तो आप डार्क ग्रीन वेराइटी के बीज का चुनाव करें, और अगर लाइट ग्रीन वेराइटी का अच्छा मार्केट मिलता है तो आप लाइट ग्रीन वेराइटी के बीजों का चुनाव करें। डार्क ग्रीन वेराइटी के कुछ उन्नत सीड्स इस प्रकार है: वीएनआर की उन्नति, महिको की नवतेज, फिर यूएस एग्री सीड्स की एस डब्ल्यू एक हजार तीन और अदवंत गोल्डन सीड्स की ए के फोर्टी सेवन। जो हमारी डार्क ग्रीन वेराइटी है इसके जो फल का रंग रहता है वह एकदम डार्क ग्रीन रहता है और इसका टेस्ट अत्यधिक तीखा रहता है। साथ ही साथ इसके पौधे की हाइट तीन से चार फीट तक रहती है और इसके फल की हाइट आठ से दस सेंटीमीटर रहती है और हमें इसकी पहली हार्वेस्टिंग पचपन से साठ दिन के बाद में मिलती है। जिन किसान भाइयों के एरिया में लाइट ग्रीन का अच्छा मार्केट था तो लाइट ग्रीन के कुछ उन्नत सीड्स इस प्रकार, जैसे हाईवेज कंपनी की सोनल, वीएनआर की रानी 332, वीएनआर की 109, सेमिनस की सितारा गोल्ड। ये जो लाइट ग्रीन वेराइटी है इसका जो फल देखते हैं हम या एकदम लाइट ग्रीन कलर का होता है, टेस्ट इसका कम तीखा होता है, लेकिन इसके जो फल की हाइट है वह 12 से 14 सेंटीमीटर तक रहती है, क्योंकि आपने देखा होगा कि इसके फल की हाइट हमें मंडी में ज्यादा देखने को मिलती, तो यह लाइट ग्रीन वेराइटी रहती है। साथ ही साथ इसकी फर्स्ट हार्वेस्ट सत्तर से पिचहत्तर दिन में मिलती है। डार्क ग्रीन की हार्वेस्टिंग हमें जल्दी मिलती है, लाइट ग्रीन की हार्वेस्टिंग थोड़ा लेट मिलती है। गर्मी के सीजन में मिर्च की फसल लगाने के लिए जो हमारा सही समय था वह अब हमें पता चल गया है, कौन से बीज का चुनाव करना है यह भी हमें पता है। साथ ही साथ हमने यह भी जाना है कि हम कैसे पता कर सकते हैं कि हमारे एरिया में कौन सी वेराइटी का अच्छा भाव मिलता है। तो अब हम बात करते हैं कि जो हमने बीज का चुनाव किया इसकी नर्सरी किस तरह से तैयार करें और खेत में पौधों का ट्रांसप्लांट किस तरह से करें। तो आप मिर्च की नर्सरी कोकोपीट में प्रो ट्रे के माध्यम से तैयार, मिर्च की नर्सरी 25 से 30 दिन में ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो जाएगी। यानी कि अगर आप 12 फरवरी के आसपास मिर्च की नर्सरी लगाते तो आप मार्च के पहले सप्ताह में ही मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट खेत में कर सकते हैं। ट्रांसप्लांट किस तरह से करना है वह देखते हैं। मिर्च के एक बेड से दूसरे बेड के बीच की दूरी आप तीन फीट रखें और एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी एक से डेढ़ फीट रख सकते हैं। आप मल्चिंग पेपर का उपयोग अवश्य करें। मिर्च की खेती में आप 25 माइक्रोन के मल्चिंग पेपर का उपयोग कर सकते हैं। गर्मी के सीजन में जब हम मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट करते हैं तो हमारे 15 से 30 परसेंट मिर्च के पौधे डंपिंग की समस्या के कारण मर जाते हैं। अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्मी के सीजन में मिट्टी के अंदर से जो गर्म हवाएं आती है, इन गर्म हवाओं के कारण हमें डंपिंग ऑफ की समस्या देखने को मिलती है, जिस कारण हमारे मिर्च के पौधे ट्रांसप्लांटिंग के बाद में मर जाते हैं। अब जानते हैं कि इन्हें हम किस तरह से बचा सकते हैं। डंपिंग ऑफ की समस्या से बचने के लिए आप जिस खेत में मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट करने वाले हैं, उस खेत में ट्रांसप्लांटिंग के एक वीक पहले एक दिन छोड़कर तीन बार सिंचाई करें। उदाहरण के लिए अगर आप पहली सिंचाई सोमवार को करते हैं तो दूसरी बार सिंचाई बुधवार को करें और तीसरी बार सिंचाई शुक्रवार को करें। इस तरह से जब आप मिर्च के पौधों का ट्रांसप्लांट करने के एक वीक पहले सिंचाई करते हैं तो मिट्टी में मौजूद गर्म हवाएं निकल जाएगी और हमारे मिर्च के पौधों की डंपिंग नहीं होगी। अब हम बात करते हैं कि मिर्च की फसल में कौन-कौन से कीट व रोग का अटैक हमें देखने को मिलता है और इसे किस तरह से नियंत्रित करें। तो मिर्च की फसल में हमें माहू, जिसे इंग्लिश में एफिड्स कहते हैं, इस कीट का सबसे ज्यादा असर देखने को मिलता है। यह कीट पत्ते की निचली सतह से रस को चूसता है, जिस कारण हमारे पौधे की पत्तियां नाव का आकार ले लेती है। अब इस कीट को नियंत्रित करने के हमारे पास में कई सारे उपाय, जैसे कि पहला उपाय है कि आप इस कीट को अपनी फील्ड पर ही ना आने दें, तो आप उन फसलों की मिर्च की फसल के साथ में इंटरक्रॉपिंग करें जिससे यह कीट हमारी मिर्च की फील्ड से दूर रहे। जैसे लहसुन की फसल लगा सकते हैं या फिर आप प्याज की फसल लगा सकते हैं। लहसुन और प्याज की फसल मिर्च की फसल को एक सुरक्षा कवच का काम करेगी, पर गर्मी के सीजन में हम लहसुन और प्याज की फसल तो नहीं लगा सकते, तो हमें हमारे दूसरे उपाय पर जाना होगा। हमारा दूसरा उपाय है कि आप नीम ऑयल का छिड़काव करें या फिर आप रासायनिक रासायनिक पेस्टिसाइड्स का भी छिड़काव कर सकते हैं, जैसे कि पावर ग्रो की मेट्रिड एसिडा मेप्रिड बीस परसेंट एस पी आठ से दस ग्राम पंद्रह लीटर पानी में, वह इसके साथ में ही पावर ग्रो की मेंटो एमिडा क्लोरोपिड सत्तर परसेंट डब्ल्यू जी सात ग्राम पंद्रह लीटर पानी में, इन दोनों दवाओं को अच्छे से मिलाकर आप मिर्च के पौधे के ऊपर स्प्रे कर दें। इसके अलावा पीली मकड़ी का भी अटैक दिखाई देता है। पीली मकड़ी के अटैक से हमारे जो पौधे की पत्तियां है बाहर की तरफ मुड़ जाती है, एफिड्स के अटैक से अंदर की तरफ मुड़ती है, तो पीली मकड़ी के अटैक से बाहर की तरफ मुड़ती है। इससे हमारे पौधे की ग्रोथ रुक जाती है और इसका सीधा असर हमारे उत्पादन पर पड़ता है। पीली मकड़ी के अटैक से मिर्च की फसल को बचाने के लिए फेंजाक्विन दस परसेंट ई सी पाँच सौ एम एल दो सौ लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे कर दें। अब हम बात करते हैं जो कि ज्यादातर किसान भाई हमसे कमेंट सेक्शन में बोलते हैं कि उनकी मिर्च के पौधे के फूल झड़ रहे तो वे क्या करें। देखिए, जो हमारी मेल फ्लावरिंग रहती है वह तो वैसे भी झड़ती है जब उसके परागण की क्रिया कंप्लीट हो जाती है, तो थोड़ी बहुत फ्लावरिंग अगर आपकी झड़ती है तो उससे घबराना नहीं, पर अगर यह ज़्यादा दिखाई देता है और फीमेल फ्लावर भी झड़ने लगते हैं तो इसके कुल पांच कारण हो सकते हैं। पहला, या तो आपके एरिया का तापमान 10 डिग्री से कम है या फिर सैंतीस डिग्री से ज़्यादा है। इस अवस्था में मिर्च के जो पौधे जो फूल रहते वह झड़ जाते। दूसरा यह है कि आपने असंतुलित मात्रा में खाद व उर्वरक दिए। तीसरा हो सकता है कि आप सिंचाई या तो जरूरत से ज्यादा कर रहे या फिर कम कर रहे। चौथा कारण हो सकता है कि आपकी मिर्च की फील्ड पर परागण करने वाले कीटों की कमी, जैसे कि मधुमक्खी। और हमारा पांचवा कारण यह हो सकता है कि आपकी मिर्च की फील्ड पर रस चूसक कीटों का अटैक ज्यादा है।
इस कारण भी फूल झड़ते हैं। तो आप सबसे पहले मिर्च के जो पौधे हैं या हमारी मिर्च की जो भी फील्ड है वहां पर कीटों को नियंत्रित अवश्य करें। संतुलित मात्रा में खाद व उर्वरक दें। इसके लिए मिट्टी की जांच कराएं और मिर्च की फसल को जो जरूरी न्यूट्रिएंट है वही उन्हें प्रदान करें। साथ ही साथ सिंचाई का भी ध्यान रखें। जब पौधे को सिंचाई की जरूरत हो उसी समय पर सिंचाई करें। अब जो तापमान है उसका हम कुछ नहीं कर सकते, इसलिए सही समय पर मिर्च की फसल लगाएं। साथ ही साथ परागण करने के लिए आप गेंदा की इंटरक्रॉपिंग मिर्च की फसल के साथ में कर सकते हैं। इस तरह से आप मिर्च की फसल में जो हमारे फूल झड़ते हैं उनको नियंत्रित कर सकते हैं। काली मिर्च की खेती से भी अच्छी कमाई होती है और बहुत ही कम किसान भाई काली मिर्च की खेती करते हैं। तो इस पर अगर डिटेल में एक वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें काली मिर्च की खेती। साथ ही साथ जो किसान भाई यहाँ तक आया है तो वे लाइक ज़रूर करें और हमारे जो 1200 लाइक्स का टारगेट है उसे कंप्लीट करें। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।